देश्विदेश की तमाम खबरों के साथ एक बार फिर हाजिर है संस्था के सभी परिसरों में कारेक्रमों का दौर शुरू ब्रह्मा कुमारी संस्था के अंतराष्टिवे मुख्याले माउंट आबू तथा आबूरोड के सभी परिसरों में कारेक्रमों का दौर प्रारंब हो गया है सबसे पहले बात करें शांतिवन की तो यहां राजयोग शिविर की शुरुवात हो गई है अभी यहां गुजरात से साड़े तीन हजार लोगों का गुरूप आया है जो राजयोग धान सिख रहे है आये जानते हैं कि लोग कैसा महसूस कर रहे हैं ब्रमा कुमारिस के मुख्याले में शांतिवन में यहां पर राजयोग शिविर का एक शंकला शुरूग है जो कि पहली शंकला का पहला सत्र यहां पर आज हम देख रहे हैं तो यहां पर जो लोग आए हैं तो चलिए अब उनसे पूछते हैं कि उनको यहां आकर के कैसा मैसूस हो रहा है हम यहां सीबिर में आए हैं और हमने यह देखा कि यहां की cleanliness और यहां की purity और peaceful atmosphere हम बहुत अच्छा लगा है इस बिनान का मतलब यह है कि हम अपने भीतर जाके और अपने आपको सोयम को देखे कि हम क्या है ब्रमात्मा का ग्यान मिल गया है यहां के हुआ हैं चौरासी जन्व में जो आत्मा की weakness हो गई है बुकुल डल हो गई है यहां चार्ज हो रहे है मुझे यहां बहुत सुकुन मिला है जीवन में सांति चाहिए तो ब्रमा कुमार है बहुत जरूरी है जीवन में शांति किसे कहते हैं कैसे मिलती है यह सब यहां से खुब अच्छी तरह से हमको जानने को मिला है मेरा यहां का experience बहुत अच्छा रहे है जो यहां inner peace यहां आने से कुछ अलग vibes मिलता है हमें बहुत अच्छा लगा इस अलगता है कभी में चिनगी में जी रही हूं अब बहुत अंधकार में थी मत जहों इसा लगता है इधर आके बहुत अच्छा लगा कोई कानुबूती हुई कि जो हमने हमारे जो मन में question थे, वो automatically बाबा के सामने देखके हमोरे जो question दे, उसके answer हमकोँ मिल गए りました Meditation करते थी, उससे मुझे मेरे मन में शांती अधिया और मेरे मैंन में कुछ मह जो भी पढ़ती थी, वो मुझे याद रहता था यहां के आगे हम हमारे बच्चे को बहुत शान्त हो गया और पड़ाय में भी आगे होते हैं और इसलिए दो मेडिटेशन कराते हैं कि एक्चुली पर्मात्मा कौन है और उसे कैसे पाया जाता है उसके विशय में जो ग्ञ्ञान था और जो अभी मिल रहा है उस वह बहुत ही बैतरीन है और उससे हम आगे बढ़ सकते हैं सभी शहरों में ब्रह्मा कुमारी सेंटर है तो हम सबके निविदन है कि आप सभी भी सेंटर पर जाएं वहां की दिदियों से मिले राज योगा करें तो आपको भी बहुत अच्छा लगेगा आत्मा से परमात्मा से कैसे हम बात कर सकते हैं शांती कैसी मिलती हम अपने जीवन में क्या-क्या बदलाव ला सकते हैं हम कैसे जी सकते हो सब यहां पर सीखा थे और बहुत इधर खाने पीने के अच्छी फैसिलिटी भी है आप्मिक सशक्ती करन का अनुभव कर सकते हैं इस विशे को लेकर के राजयोग से संबंदित कई इसमें क्लासिस होती है लेक्चेज होते हैं राजयोग का अनुभव कराते हैं और जो भी यहां आते हैं एक अमिट छाप अपने जीवन पर लगा के जाते हैं बात करें मनमोही निवन की तो यहां रिदय रोगियों के लिए कैट कारिकरम चल रहा है इसमें पुरे देश भर से 1500 रदय रोगी पहुँचे हैं उनकी दिन्चारिया से लेकर उनकी ध्यानसादना और मेडिसिन के साथ मेडिटेशन की पद्धती सिखाई जा रही है तीसरे परिसर मान सरोवरत में भी कारिकरम शुरू हो गए है देखिये उनकी एक जलक और यहां का महोल एकदम रमनीक है नैच्रल है और यहां पर एकदम सांथ है साइलेंस है किसी तरह क्या डिस्टर्वरंस नहीं है काफी अच्छा लग रहा है और जाने का भी मन्नी कर रहा है मेर इस समय शिक्षावीदों का सम्मेलन चल रहा है जिसमें देश भर से कई हिस्सों से बड़ी संख्या में शिक्षावीद एवं शिक्षा से जुड़े लोग भाग ले रहे हैं इस अवसर पर मुख्य अतीतियों में हैदराबाद उस्मानिया युनिवर्सिटी के वाइस चां के प्रेसिडेंट गुरुदत अलोरा की विशेश मौजूद्गी रही बिद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द कि अगर मैं कुछ बदल सकूं तो अपने विश्विद्याले और समाज को भी बदलने की कोसिस कर सकूं। मैं जीतना तो सभी से चाहता हूं लेकिन हराना किसी को नहीं चाहता हूं। मतलब इसका ये है कि पहले पोजिशन का मतलब ये कि दूसरे वाले को आपने हराया। पाना है। सिख्षा का लग्ष किसी को नीचा नहीं दिखाना है। अरिवर्तन का माध्यम एजुकेशन ही बनेगा। एजुकेशन ही वो काम कर सकता है। जो चरित्र निमान का काम हमें सुपा गया ये समाज द्वारा। हम सबकी एक जिम्मेवारी है। हम अपनी गुरूं से जो हम सीख पाए। कि अगर हम ठीक तो हमारा विद्ध्या ले ठीक। हमारा विद्ध्या ले ठीक तो ये जगट ठीक। ये संसार ठीक। अउसर पर ग्लोबल टांस्फोर्मेशन थू स्पिरिच्वल एजुकेशन विशे के तहत। संस्था की संयुक्त मुख्य प्रशासी का राजयोगीनी भीके सुदेश दीधी। ज्ञान सरोगर की सहनिदेशी का बिके प्रभा, प्रभाक के अध्यक्ष एवंसनस्था के कारयकारी सचिव बिके डॉड्रु मृत्टुन जे भई, प्रभाक की उपाध्यक्षा बिके शीलू, वैल्यू एजुकेशन प्रोग्राम के डिरेक्टर बिके डॉक्टर तो जब आध्यास्मिक बात आती है, तो आध्यास्मिक एजुकेशन कि यह आत्मा को जानने किसे, आत्म परिवर्तन ही जीवन परिवर्तन है। The very purpose of education is to become a peaceful being. किसी भी परिस्तिती हो, किसी भी परिस्तिती हो, किसी भी कंडिशन हो, उन्हें शांती दूत बन कर रहना, लवफुल कर रहना, और लाइट बन कर रहना, और दूसरों को भी उस तो एंलाइट करना, एंपौर करना, एंपौर करना, एंरिच करना, यह पर्पस है परन तो उस पर्पस से हम लोग आगे बढ़ रहा है। मौझूद सांस्क्रतिक और प्राक्रतिक स्थलों को सन्वक्षन प्रदान करना है, क्योंकि यह धरोहर ही आगे आने वाली पीडियों को अतीत की मानों सभ्यता से जोडने का काम करती है। विश्व को शांती के प्रकमपन फैलाने का आववान किया गया। ग्वालियर माधहुगन स्थित प्रभू उपहार भवन में चैतर नवरात्री के पावनाउसर पर चैतरने देवियों की जाकी एवं सांस्क्रतिक कारेक्रम का आयोजन किया। इसमें अनेकानेक लोगों ने चैतरने देवियों के दर्शन किये। कारेक्रम में स्थानिय प्रभारी भी के आदर्श ने सभी को नवरात्री का अध्यात्मिक रहस से बताते हुए कहा कि नवरात्री का पावन उत्सव हमें हिंसक वृत्तियों पर विजय प्राप्त करने की प्रेड़ना देता है। उन्होंने आगे बताया कि वास्तव में अपने अंदर की बुराईयों और कमी कमजोरियों को समाप्त करना ही सच्चा वरत लेना है। इस अउसर पर कारेक्रम में उपस्तित वरिष्ट आयोरवेदिक डॉक्टर कमल गुपता और निर्मला गुपता ने भी सभी को नवरात्री की शुब काम नहीं दी। पगेल, मनीश अग्रवाल, सेवा केंद्व प्रभारी विके सरीता एवं बिके मधू, सिध्धिदात्री, महागौरी, शैल पुत्री, कात्याइनी, मालक्ष्मी, माकाली, मासरस्वती, आधिदेवियों के चैतिन स्वरूप सजाए गए। तरह दिव्य बना सकते हैं। यह नवरात्री पर्व सिव उत्सव का पर्वना होकर उत्सव के साथ-साथ अपने जीवन को दैवी शक्ती से भरपूर करने का पर्व है। यूपी गोर सराय में चलव है साथ-दिवसिय बारा जोतिलिंग मेला दर्शन के अंतरगत कारेक्रम का समापन, मुख्याती थी पूर्व केंद्रिय मंत्री प्रदीब जैनाधित्य, रामदास ब्रमचारी, भगवती प्रसाथ सागर, वरिष्ट वाजयोक शिक्षिका बिके बिके बहनों द्वारा पर्व का अध्यात्मिक रहसे समझाते हुए यह का आगया कि अपने जीवन में काम क्रोध लोब मो एहंकार का नाश करना ही सच्ची सच्ची रामनोमी मनाना है आज की खबरों में फिलाल इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए मधुबन नियूज